असलाम वालेकूं जैभीम और जैभीम आज यहाँ पर जो जल्सा हमारे शाके से एक साथ उम्मिद्वार और इमायम की जानीच से यहाँ पर जो रख्टा गया है सेर का अगमार हो गया है इस मालार में उससे पहले मैं कुछ दो अलफाज आप से कहना चाहूंगा यह पार्टी जो है मजलिस से इत्यादों मुसल्मिन यह पार्टी मुसल्मारों की नहीं बलकि दली तार OBC की भी पार्टी है बंबै से कुरला अगदान सवाचुनाओ से मैं वहां से उमिदवार था और वहां के मुसल्मानों ने मेरे जैसे एक मजदूर के बेटे को गरीब के बेटे को 28,000 ओड मुसल्मानों ने दलीतों ने दे दिये उसी तरह से यहां पर भी दलीता और मुसल्मान को एक जगा पर आकर अपने इत्याद को मजबूत करना है एक बैरिष्टर भारत रत्न डॉक्टर भीम्राव बाबा सहेब अंबरकर जिनों ने इस देश का समिधान लिखा और दूसरा बैरिष्टर बैरिष्टर 822 ओशी जो इस देश के समिधान को बचाने के लिए अपनी सारी खुशिया तुर्बान करके पुरे देश में जाकर मुसल्मान और दलितों को जगा रहा है आपको यह सोचना होगा कि मुसल्मानों के ओट आस तक कॉर्मरेस ने लिए NCP के राश्टवादी ने लिए समाजवादी पार्टी ने लिए लेकिन सही में यह पार्टी या सेकुलोर है या नहीं है इस महाराष्टा का विदान परिशेत का विरोधी पक्षे नेता कोन है इस महाराष्टा का विदान परिशेत का विरोधी पक्षे नेता विबक्ष का नेता दनंजे मुंडे है जो कि RSS की शाका में जाता था जो कि ABVP अकिल भारती विद्यार्दी परिशत का महाराष्ट का अधिक्षे था भारती जन्ता पार्टी वा मोर्चा का अधिक्षे था भारती जन्ता पार्टी के माध्यम से वो विदान परिशद में दो बार अमदार बनके चुनके गया यही धनन जे मुंडे आज राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी का विदान परिशद का विरोधी विपक्ष का नेता है क्या शरत पवार जब यह धनन जे मुंडे भाज्यप में राइकर धंगा फसाद या कुछ उल्टी सीधे बाते कर रहा था तब शरत पवार को नहीं लग रहा था कि यह धनन जे मुंडे के मुनल है आप देखते हैं विदान परिशद में विखे पाटिल जो कॉंडेस का विदान सबा का विरोधी पक्षन नेता है यह विखे पाटिल पहले स्यूशना से अंपी था इसी महाराष्ट के आमदनगर जिल्ले का रहवास यह हो शूशना से अंदर रही चुका शूशना से यह मिनिस्टर रही चुका विखे पाटिल आज कॉंग्रेस का विदान सबा का विरोधी पक्षनिता है क्या कॉंग्रेस का यही सेकुलूरिजम है नारायन राने जो बाल दागरे के इशारों पर बंबे में काम करता था या बंबे में दलितों का रमाबाई नगर में जो अत्यकार्ण हुआ था दलितों को गोलियों से भूम कर 500 लोगों को 500 से ज़्यादा लोगों को इस बंबे में मौत के घाट उतारा था जेवे नारायन राने शूशना में था आज ओ नारायन राने कॉंग्रेस का लीडर है क्या यह सेकुलूरिजम है आप जानते हैं इस दोपर के सामना पेपर का संपधक संजे निरुपम था यह संजे निरुपम आज कहां पर है यह संजे निरुपम आज कॉंग्रेस का बंबई का अधिक्षे बनके बेटा है अगर हो कॉंग्रेस में आकर शुषणा से ट्रेनिंग लेकर आया हुआ यह संजे निरुपम यह नारायन राने और यह धननजे मुंडे अगर आरेसे से ट्रेनिंग लेकर आकर कॉंग्रेस और एंसीपी के लीडर बन जाते हैं तो क्या हम एंसीपी या कॉंग्रेस को ओड़ देने की सोचेंगे आप जानते होंगे किस बंबई में पचास साल चे हम किसी को भी ओड़ दे रहे हैं समाजवादी को भी ओड़ दिया लेकिन इनका समाजवादी समाजवादी की इनका डेवी निशन क्या है इनका नारायन राने शूशना में रहिकर मुसल्मानों को लाण्या बिलता था उसी नारायन राने के परचार का जिम्मा उठाया तहीं समाजवादी पार्टी के आप्बु असी माजमीरे कल उद्धव ठागरे ने पुलिसों को कहा जो पुलीस भाई आपके लिए हमारे लिए रात दिन अपने परिवार को भी वक्तने दे पाते हैं उस पुलीस वालों को उद्धो ठाकरे ने दो दिन पहले परचार में कहा कि अपनी वर्दी उतारो और वर्षा बंगले पर जाकर उस सियम के कपड़ों को दो बरतन को दो क्या उत्तो ठाकरे यही बास है ठाकरे के संसकार थे क्या यही बास है ठाकरे ने तुम्हें सिकाया है